Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
लगभग साठ हज़ार के करीब दिल्ली में बार काउंसिल में वकीलों का रजिस्ट्रेशन है। और दिल्ली में जो वकील हैं वो सबसे ज़्यादा हैं साठ हज़ार। और इस साठ हज़ार में समणों की संख्या भी बहुत है। बारह हज़ार तो शेड्यूल cast ही हैं। अब आप लगा लीजिए बारह cast, बारह हज़ार इसमें शेड्यूल cast हैं तो इसमें ओबीसी कितने होंगे? फिर भी ये सारे के सारे जितने वकील हैं, जो बारह हज़ार हैं या जो ओबीसी के वकील हैं, वो कुछ समय बाद खत्म हो जाएँगे, जड़ से खत्म हो जाएँगे। वकील नाम की चिड़िया नहीं मिलेगी आपको जो हमारा वकील हो। वकील तो होंगे, मगर वकील होंगे सिर्फ़ उन लोगों के पास वकील होंगे, हमारे वकील नहीं होंगे। हमारे वकील जड़ से खत्म हो जाएँगे, कोई पढ़े लिखे भी होंगे तो अभी उनको कोई वकील नहीं कहेगा। उसका कारण है, वैसे तो वो अभी भी वकील नहीं है, बस कहते हैं वकील हैं। उसका कारण यह है कि जो किताब और जो संविधान उनको वकील बनाती है, उसको वो कहते हैं कि वो खतरे में है। और वो वकीलों की किताब है, सब जानते हैं क्योंकि कानून की किताब है और वकील को कानूनची बोलते हैं, कानूनविद बोलते हैं, कानून विधाता बोलते हैं, कानून ज्ञाता बोलते हैं, कानून को बोलते हैं। तो जब किताब ही खतरे में है तो वकील कैसे सुरक्षित हो जाएँगे? तो किताब हमारी जो हमारी किताब है वो खतरे में है तो जो हमारे वकील हैं वो भी खतरे में है। जब हमारी किताब की समीक्षा हो रही है तो हमारे वकीलों की भी समीक्षा होगी। और जब हमारे किताब को खत्म करेंगे तो हमारे वकील साथ में खत्म होंगे।
तुम
ऐसा नहीं हो सकता कि हमारी किताब को खत्म करें वो लोग और हमारे वकील बचे रहें, क्योंकि हमारे वकील तो ऑलमोस्ट वैसे भी खत्म है। दिल्ली में बारह हज़ार शेड्यूल cast के हैं, समण समाज में शेड्यूल cast आता है। समण समाज में जो ओबीसी आता है या जो एसटी आता है उसके अलग हैं, उनकी संख्या और भी ज़्यादा है। बार काउंसिल के मालिक वही होने चाहिए जो समण लोग हैं, मगर बार बार काउंसिल में, बार काउंसिल में उनके मेंबर भी नहीं आते। ऐसी हालत है हमारी और ऐसी हालत है हमारे वकीलों की। ये उनकी बात मैं बता रहा हूं आपको, जिनको आप ये कह सकते हैं कि ये बुद्धिजीवी हैं। मतलब जो कानून जानता है उसको तो कोई व्यक्ति ये कह ही नहीं सकता कि वो बुद्धिजीवी नहीं है। और बुद्धिजीवियों की हालत है कि बुद्धिजीवी भी इकट्ठे नहीं है। बाबा साहब ऐसे नहीं रोते थे कि मैं अपने पढ़े लिखे लोगों से परेशान हूं। वो अगर रोते थे तो वो रोना आज भी उनका जारी है।
ये पूरे देश की हालत है और ये खाली वकीलों की हालत नहीं है। ये चाहे इंजीनियर्स हैं, चाहे और प्रोफेशन के लोग हैं, और उससे भी ज़्यादा हालत उनकी खराब है जो इनको जगाने वाले लोग हैं। ये जगने वाले और जगाने वाले सारे के सारे लोग जितने भी हैं, ये सब एक दूसरे को अंधकार में जगा रहे हैं। कोई इनको उजाला ना दे रहा है और ना ही इनको उजाला दे पा रहा। जब बुद्धिजीवी किसी समाज का अंधेरे में हो और वही जागृत ना हो तो समाज के जागृत होने की संभावना ज़ीरो है। इसलिए बुद्धिजीवियों को बार बार सोचना चाहिए बार बार देख देखना चाहिए और अगर कानून के ज्ञाता हैं, कानून के जानकार हैं तो उन्हें तो युद्ध छेड़ देना चाहिए इस जागृति के लिए कि हमको इकट्ठा होना है तो हम बचेंगे। क्योंकि संविधान को बचाने की जब बात कोई वकील कहता है तो मैं उससे ये पूछता हूँ, बचाओगे कैसे? आज सात तारीख को और तेईस और छब्बीस तारीख को हम संविधान दिवस मनाते हैं और संविधान दिवस का मतलब है वकीलों का डे, यानी संविधान के जानकारों का, संविधान के पंडितों का, संविधान के ज्ञाताओं का डे। इसलिए ये वकीलों का दिन भी है, ये जजों का दिन भी है, ये कानूनविदों का भी है, जो उसके स्टूडेंट है उनका भी है, जो उसमें इंटरेस्ट लेते हैं उनका भी है और संविधान का दिन भी है। मगर ज़्यादा दिन तक रहेगा नहीं, क्योंकि पहले भी नहीं था। बाबा साहब से पहले कोई वकील ही नहीं था। मगर ऐसा नहीं है कि बाबा साहब से पहले वकील नहीं था, थोड़े समय तक नहीं था 405 साल तक। बुद्ध के समय बहुत वकील थे, बुद्ध तो खुद वकील थे, उनसे ज़्यादा तो कोई बहस करके कोई जीता भी नहीं, जितने तर्क उनके पास थे उतने तर्क किसी के पास थे नहीं, जितने बड़े ज्ञाता वो थे। और उसके बाद उन्होंने बहुत सारे वकील बनाए जिनको भिक्खु बोल बोला करते हैं, और वो ऐसे तर्कशील पैदा किए, ऐसे जानकार पैदा किए जो विनय के नियम और संघ के नियम जानते थे, जो समाज के नियम जानते थे, जो दुनिया के नियम जानते थे, कि लोग उनके चीवर को, कपड़ों को देख के भी नतमस्तक होते थे। और वो सारी परंपरा, सारी चीजें बाबा साहब ने संविधान में डाली, तो फिर ये नए भिक्खु पैदा हुए जिनको हम वकील बोलते हैं, और हमारे वकील पैदा हुए, मगर इनके संघ में नहीं है। मतलब बार काउंसिल के संघ में तो है ही नहीं, जहाँ चुनाव पड़ता है, वोट पड़ता है, इनके अपने भी संघ नहीं है। और ये हालत सबकी है, और ये हमारे मरने की निशानी है। मतलब हम मर रहे हैं। जब हमारा संविधान नहीं रहेगा तो हमारी कोर्ट नहीं रहेगी, और जब संविधान नहीं रहेगा, कोर्ट नहीं रहेगी, तो वकील कहाँ रहेगा? फिर क्या करेगा वकील? किस कोर्ट में जाएगा? कौन सी कोर्ट में लड़ेगा? कौन सी, कौन कहेगा उसको वकील? इसलिए मैं बोलता हूँ कि ये वकील आखिरी पीढ़ी चल रही है, खत्म होने वाले हैं। इनको देख लो, इनको पहचान लो, और याद रखना कि ये पूरे देश के अंदर इकट्ठे नहीं हुए, या इस जैसे जो बुद्धिजीवी लोग थे या अलग अलग प्रोफेशन के लोग थे वो इकट्ठे नहीं हुए, इसलिए हम मारे गए।
ये सब बुद्धिमान लोग हैं। तो बुद्धिमान लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहिए, उनको समझाना चाहिए, भाई अपनी बुद्धि को खोलो, open your mind, open your vision, समझो इस बात को, समझाओ इस बात को। जो समझ जाता है उसको समझाना चाहिए। समय बड़ा कम है तो युद्ध लेवल पर समझाना चाहिए, दिन रात सब समझाना चाहिए। अगर आप समझाएँगे नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, और अगर आप दिक्कत में आ गए तो आपके बच्चे दिक्कत में आ जाएँगे, और आपके बच्चे दिक्कत में आ गए तो जहाँ से बाबा साहब आपको खींच के लाए थे वहीं आप पहुँच जाओगे, आपके बच्चे आपकी आँखों के सामने पहुँच जाएँगे। समय बहुत कम है, इसलिए इस समण संघ की we the people, हम भारत के लोग की जो इंपॉर्टेंस है, जो इसका काम है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो सभी के लिए है। हम यहाँ सात महीने से लगातार लगातार मिल रहे हैं, जुड़ रहे हैं, बात कर रहे हैं। छः सात महीने में तो हमको ये समझ में आया कि हमको क्यों जुड़ना चाहिए और जुड़ के ही हमारी जान बचेगी। यही एक चीज है जो हमें बचा सकती है। क्योंकि संविधान को बचाना चाहोगे तो संविधान को बचाओगे कैसे? वकील बचा देंगे संविधान को? ऐसा इम्पॉसिबल है। वकील संविधान को नहीं बचाते, वकीलों को तो खुद संविधान बचाता है, संविधान खुद वकीलों को पैदा करता है। इसलिए संविधान वकीलों को बचा देंगे या कोई ये कहे कि संविधान को पढ़ने वाले संविधान को बचा देंगे, इम्पॉसिबल है। क्योंकि संविधान वकीलों से नहीं चलता, वकील संविधान से चलते हैं, कोर्ट संविधान से चलती है, और we the people बनाता है संविधान को। क्योंकि we the people नहीं चलता संविधान से। सिर्फ पूरे भारत में या पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी संविधान है, एक we the people ही है जो संविधान से नहीं चलता। वो संविधान को बनाता है, संविधान में रूल लिखता है और संविधान से कहता है कि तुमको ये हम प्रावधान दे रहे हैं, तुम इन पर पालन करो, चलाओ, और तुम अगर टेढ़े मेढ़े हुए तो हम तुमको बदल देंगे। यानी we the people की वो, वो ताकत है, वो अपने आप को भी रेगुलेट करता है, मगर वो उसको बदल सकता है। इसलिए संविधान की सबसे पहली जो लाइन है, बहुत लोगों ने दुनिया भर की बातें कही, मगर बाबा साहब तो जानते थे कि ये इसकी जान कहाँ है। संविधान की जान we the people में है, तो we the people से आरंभ हुआ संविधान, तो हम we the people हैं, तो वकील भी we the people हैं, तो डॉक्टर भी we the people हैं, तो इंजीनियर भी डॉक्टर we the people है, तो हम सारे we the people हैं। हम में से अगर कोई पार्ट अलग निकल जाता है वो फिर we the people नहीं है, वो फिर I the people हो जाता है। और जब वो I the people हो जाता है तो संविधान उसकी रक्षा नहीं कर सकता, वो संविधान को चेंज नहीं कर सकता। संविधान में उसका कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत मिलेगा तो we the people के साथ मिलेगा, मिल जाएगा तो ले ले, नहीं तो अपने घर जाए। इसलिए ये जो बचाने की बात है और बचने की बात है, क्योंकि बचाना तो आपको संविधान है, मगर संविधान बचाने से हम बचते हैं। तो दोनों ही काम के लिए आपको संविधान की बात माननी पड़ेगी। और संविधान कहता है भारत गणराज्य संघ, और ये जो संघ शब्द है, इस संघ को समझ लो भाई, अच्छी तरह से समझ लो। ये हमारा बहुत पुराना शब्द है, बुद्ध से भी पहले का। हम संघी हैं पुराने। भारत में एक संघ होता था, हमारा ही संघ होता था। उस संघ के बाद में कुछ लोग ले उड़े, कोई बात नहीं, ले गए तो ले गए, क्योंकि जब आप अपनी ज़मीन पे देखभाल नहीं करोगे, अपनी दुकान की देखभाल नहीं करोगे, अपने घर की देखभाल नहीं करोगे, उसका इस्तेमाल नहीं करोगे, तो वहाँ खरपतवार उतर आएगा, कोई ना कोई वहाँ पे कब्जा कर लेगा। तो कब्जा कर लेगा तो जाकर उससे लड़ो कि ये हमारा संघ है। मगर लड़ने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि संघ जो है वो रजिस्टर्ड प्रॉपर्टी नहीं है। संघ कोई ऐसी चीज नहीं है, खाट है उठा के घर में रख ली, सोना है उठा के घर में रख लिया, पेपर है उठा के घर में रख लिया, या संघ स्टाम्प पेपर पे साइन हो गया, अब मेरा संघ है, ऐसा नहीं है। संघ की कभी रजिस्ट्री नहीं हो सकती। संघ अभी भी है, संघ चल रहा है। जब हम कहते हैं बुद्धं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, तो सारे के सारे बुद्ध भी संघ की शरण में जाते हैं और हम भी संघ की शरण में जाते हैं। तो इस संघ का मतलब है इकट्ठे होने की शरण में जाते हैं। संघ की शरण में जाना मतलब इकट्ठे होने की शरण में जाते हैं। कितनी बड़ी बात है कि सबको संघ की शरण में जाना है। तो संघं शरणं गच्छामि है, यानी संघ की शरण में जाओगे तही बचोगे। और अब से नहीं बच रहे हो, जब जानवर थे तब से बच रहे हो, जब बंदर थे तब से बच रहे हो, जब चिंपाजी थे तब से बच रहे हो। वो जानवर बंदर आज भी संघ में रहते हैं, अपनी जान बचाते हैं। उनके पास डिग्री नहीं है, पढ़े हुए नहीं है, लिखे हुए नहीं है, मगर वो बच जाते हैं। हमारे पास डिग्री है, हम पढ़े लिखे हैं, हम बुद्धिजीवी हैं, हम पिट रहे हैं, हमारे बच्चों के साथ बलात्कार हो रहे हैं, हम मारे जा रहे हैं, क्योंकि हम अकलबंद हो गए हैं, अब हम बुद्धिजीवी हो गए हैं, इसलिए हम पिट रहे हैं, इसलिए हमारी चीजें खत्म हो रही हैं, इसलिए हमको मरे का जानवर खाना पड़ता है, इसलिए हमें इंतजार करना पड़ता है कोई बाबा साहब Ambedkar जैसे आएंगे जो हमारी बुद्धि हथौड़ा मारेंगे और हमसे कहेंगे मूर्खों इकट्ठे हो जाओ, वो खींच के हमें लाएंगे। तो उस बात को समझना चाहिए। अब मूर्ख उसको कहते हैं कि जो अच्छे समय को हाथ से जाने दे, और बेवकूफ उससे उससे कहते हैं कि जो जो होगा देखा जाएगा। तो वो जो मूर्ख हैं वो तो इंतजार कर रहे हैं कि जब जो होगा देखा जाएगा, और जो अकलमंद हैं वो इकट्ठे हो रहे हैं। तो तय ये करना है कि हम मूर्ख हैं या हम अकलमंद हैं। कुछ हमारे जो तेज तर्रार लोग थे उन्होंने कहा जी कि हम इकट्ठा करेंगे, पर उन्होंने इकट्ठा करने के लिए लोगों को नहीं कहा कि लोगों को इकट्ठा करेंगे। उन्होंने इकट्ठा करने को ये कह दिया कि हम इकट्ठा करेंगे, अपनी ताकत इकट्ठा करेंगे, एक कुनबा इकट्ठा करेंगे, एक छोटा सा ग्रुप इकट्ठा करेंगे, जिसको संगठन का नाम दे दिया। ये और मुसीबत हो गई। यानी इकट्ठा होना था संघ को, इकट्ठा होना था हम सबको, और उन्होंने हमको छोटे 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 ग्रुपों में इकट्ठा कर दिया और हमको ये समझाते रहे कि हम लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, लोगों भाई ठीक है, आप हमको समझा रहे हो कि लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, मगर लोग सारे इकट्ठे हुए कहाँ? हमारे पास ऐसी कौन सी इकट्ठे होने की एक विधि है कि जब कोई देश पे एक साथ कोई दिक्कत आए या हमारे ऊपर दिक्कत आए तो हम सारे सब बिना समय गवाए पांच मिनट में दस मिनट में इकट्ठे हो जाए। ऐसी कौन सी कौन सी चीज है हमारे पास? ऐसा कौन सा अम्ब्रेला है, ऐसा कौन सा घर है, ऐसा कौन सा हमारे पास में संघ है?
संगठनों में संगठनों के लोग इकट्ठे होते हैं। कोई पार्टी है, उस पार्टी के लोग इकट्ठे होंगे। उस पार्टी के किसी आदमी कुछ कह दिया तो उस पार्टी के लोग विरोध करेंगे। तो ऐसी बहुत सारी पार्टियाँ हैं। जगह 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 हमारे लोगों ने हज़ारों पार्टी बना रखी है। तो उस पार्टी में दूसरी पार्टी के लोग इकट्ठे नहीं होते। तो जो हमारे सामाजिक संगठन है, उनमें अगर कुछ हो जाए, हलचल हो जाए तो वो अकेला इकट्ठा होता है। या वो अलग अलग इकट्ठे होते हैं तो एक साथ इकट्ठे नहीं होते, उनको मैसेज ही नहीं होते उनके, वो बात ही नहीं करते आपस में, वो ज़िक्र नहीं करते आपस में। तो जो मुसीबत आए तो आ जाए, बस वो फॉर्मेलिटी पूरी करते हैं। देखो यहाँ बलात्कार हो गया, हमने भी तख्ती उठाई, हम भी प्रदर्शन गए, हमारा फ़ोटो देख लो, हमारा वीडियो देख लो, व्हाट्सएप पे, हमारा यूट्यूब पे देख लो, देखो हमने काम किया, हमने भाषण भी दिया। सारे संगठन ये काम करते हैं। अच्छा देखो हमने यहाँ यहाँ जो हम, हमारी नौकरी चली गई, ये जो दफ्तर बिक गए, हमने उसका प्रदर्शन किया, हमने ज्ञापन दिया, हमने ऐसा किया, वैसा किया। अरे भाई, हमारे बच्चों के बलात्कार तो रुके नहीं, हमारी नौकरियाँ तो सारी चली गई, हमारे डिपार्टमेंट तो सारे बच गए, हमारी एजुकेशन तो बंद हो गई, सारा कुछ तो महँगा हो गया। फिर तुम्हारे इतने प्रयास करने से हमारा लाभ तो नहीं हुआ, परिणाम तो आया नहीं, परिणाम नहीं आया, लाभ नहीं आया। उनसे पूछो तो कहते जी जितने लोग इकट्ठे हुए थे उतना परिणाम आया। इस बात में वो सच्चे हैं, कहते हैं सारे इकट्ठे हो जाओ, तो वो कहते हैं सारे इकट्ठे हो जाओ, नेता मैं रहूँगा, परिणाम तब आएगा। तो वो कहते हैं कमी हमारी नहीं है, कमी तुम्हारी है कि तुम सारे इकट्ठे होकर नहीं आए। तुम उस ग्रुप में क्यों चले गए, तुम उस पार्टी में क्यों चले गए, तुम उस संघ में क्यों, संगठन में क्यों चले गए, तुम वहाँ क्यों खड़े हो गए। तो वो कहते हैं, और हर ये जितने नेता हैं सारे कहते हैं सब इकट्ठे होके आओ और नेता हमको मानो, ये और मुसीबत है हमारे साथ। तो कोई रास्ता तो इसका होगा, कोई रास्ता तो ऐसा होगा जिससे हमारी जान बचे, क्योंकि अब तो इमरजेंसी आ गई। तो खोदते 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 पता चला कि हम इकट्ठे होने की बीमारी और इकट्ठा होने का तरीका हमारा बहुत पुराना पहले से है। हम इकट्ठा होना जानते हैं और हम पहले इकट्ठे रहते थे, संघ हमारा था और हमारा ही संघ था दुनिया में और किसी का था ही नहीं। हमारे संघ को देख के मुसलमानों ने संघ बनाया, हमारे संघ को देख के ईसाइयों ने संघ बनाया, बल्कि ईसाइयों ने तो बाकायदा मिशनरी काम स्टार्ट किया, जैसा भिक्खु बनाया वैसे ही उन्होंने मिशनरी जो फादर हैं और जो नन है वो बनाए, बाकायदा उनके नियम भी थोड़े से वही चलिए। हमको देख के ही जो सिखों ने संघ बनाया, हमको देख के दुनिया में लो, लोगों ने मिशनरी काम करना सीखा, और जो मिशनरी काम बुद्ध ने सिखाया और हमें बताया वो हम भूल गए, वो हम सारा चला गया हमारे हाथ से, इसलिए हमारा पतन हो गया। तो पता चला कि जो चीज हमारी है अगर हम उसी को दोबारा से मान लें और उसको दोबारा से उस पर काम करना शुरू करें और इकट्ठे हो जाएँ तो हम जीत जाएँगे। तो उसके नियम ढूंढे गए, भाई क्या नियम है इकट्ठे होने के, तो बड़े अच्छे अच्छे नियम मिले। पहला नियम तो ये मिला कि इकट्ठे होने के लिए ना नेता की जरूरत है और ना पैसे की जरूरत है। और ये हम देख भी चुके हैं, जो दो अप्रैल को हम इकट्ठे हुए, ना तो हमने पैसे इकट्ठे किए और ना हमने ने, नेता बुलाए। यानी दो अप्रैल अट्ठारह को जब हम इकट्ठे हुए तो हमें ये बात सिद्ध होगी पुरानी संघ की कि भाई इकट्ठा होने के लिए संघ का नियम बिल्कुल ठीक है, इकट्ठा होने के लिए ना पैसे की आवश्यकता है और ना ही हमें नेता की आवश्यकता है। तो बाबा साहब का धन किया। भाई बाबा साहब ने कहीं कहा है कि ऑर्गेनाइज होने के लिए there must be a leader, ऐसा कहीं उन्होंने कहा है? तो पता चला है कि उन्होंने कभी कहा ही नहीं कि आपको इकट्ठा होने के लिए लीडर की आवश्यकता है। बेकार खामे का उनके नाम पे उनतीस लाख संगठन बन गए, उनतीस लाख लीडर बन गए, चार लाख एक्टिव लीडर बन गए और हज़ारों लीडर रोज पैदा होते उनके नाम पर। उन्होंने तो कभी नहीं कहा लीडर बनेगा। उन्होंने तो ये कहा था कि ऑर्गेनाइज होना है। ऑर्गेनाइज का मतलब संघ बनाना है, संगठन नहीं बनाना है। और उन्होंने कहा था इकट्ठा होना है, लोगों ने संगठन बना लिए। फिर ये देखा कि भाई जो साधु लोग हैं, जो हमारे कबीरदास हैं, जो हमारे रविदास हैं, जो हमारे तुकाराम हैं, जो नामदेव हैं, जो संत हैं, हमारे सतनामी हैं, ये सारे के सारे लोग हैं, क्या इन्होंने पैसा इकट्ठा किया? तो पता चला इन्होंने भी पैसा इकट्ठा नहीं किया। तो क्या करते थे घूम घूम के? लोगों की संगत लगाते थे, लोगों का संग बनाते थे और साधु संगत साधु संगत साधु संगत करते करते ही बेड़ा पार कर दिया लोगों का। एक रुपया नहीं इकट्ठा किया और एक एक एक, एक जोड़ी कपड़े में घूमते रहते थे। तो वो नियम आज भी चलता है। और जो हमसे पैसा लेके जा रहे हैं और जो हमसे ये कह रहे हैं कि नेता की ज़रूरत है, वो दरअसल मनुस्मृति का हमें विधान बताते हैं। ये मनुस्मृति में लिखा हुआ है कि आपका एक ही नेता होगा जिसको इंद्र बोलते हैं, यानी एक इंद्र होगा उसको आज के समय में नेता बोलते हैं, और उसके चापलूस दरबारी होंगे जिनको ये मंत्री बोलते हैं, जिनको प्रधान बोलते हैं, और वहाँ भोग लगते हैं और वहाँ अप्सराएँ डांस करती हैं और वहाँ पर खाना होता है बढ़िया, उसके लिए पैसा चाहिए। तो हमारे लोगों को भी वही बीमारी लग गई कि मंच पे नाच होना चाहिए, मंच पे डांस होना चाहिए, मंच पे भाषण होना चाहिए, मंच पे माला होनी चाहिए, मंच पे माइक होना चाहिए, मंच पर टोपा होना चाहिए, मंच पे मफलर होना चाहिए, मंच पे चादर होनी चाहिए, मंच पे फूल होने चाहिए, मंच पे वाह वाह कुर्सी बहुत बढ़िया होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, मंच ऊँची होनी चाहिए, शानदार होनी चाहिए, रुपया चाहे उसमें बीस लाख लगे, तीस लाख, उनके कौन से पिताजी का जा रहा है? सब हमारे पिताजी का जा रहा है, हमसे लेते पैसे, वो कोई कमा तो रहे नहीं है, उनकी कोई फैक्ट्री इंडस्ट्री तो है नहीं, वो कोई नौकरी तो करते नहीं, तो हमारा पैसा जा रहा तो लगे आग पैसे में, उनको तो मजा आ रहा है। मगर संघ के नियम में ना मंच है, ना माला है, ना माइक है। बुद्ध ने पूरी ज़िंदगी लोगों को पढ़ाया और प्रचार किया और संघ बनाया, और कभी भी उन्होंने मंच नहीं लगाई। वो तो क्या था कि सारे लोग नीचे ज़मीन पर बैठते थे, जिसको बात कहनी होती थी या तो वो किसी मिट्टी के ठीले पे बैठ जाता था या खड़ा हो जाता था। बूढ़ा आदमी या नहीं बैठ सकता तो बैठ जाने तो खड़े होकर बोल देता। ये उनकी, और वो जंगलों में मीटिंग लगाते थे, कोई पैसा नहीं, फ्री की मीटिंग लगती थी। हमारे साधु जितने भी थे सारे के सारे जगह जगह घूम के लगाते थे, खाना मिल गया ठीक है, नहीं मिल गया तो कोई बात नहीं, आगे बढ़ गए। सारे सारे वहीं चार आदमी बैठे, वहीं एक तारा लिया, वहीं तुम तारा बजाया, वहीं अपनी बात कही, कुछ गा के कही, कुछ बता के कही, चल दिया आगे। लोग उनके साथ हो लेते थे। ये नियम है, अगर ज़िंदा रहना है तो। ये मंच माला माइक संघ के नियम नहीं है। इसीलिए क्योंकि जब मंच माला माइक लगती है तो उसके साथ में झगड़े भी आते हैं। मुझे बीच में नहीं बैठाया, मुझे बोलने नहीं दिया, मेरा मौका नहीं आया, मुझे बोलना था, मुझे कहना था। अरे क्या बोलना चाहता है, क्या कहना चाहता है? संत महापुरुष बाबा साहब Ambedkar सब बोल के गए हैं।
अब तो काम करने का है। अगर उनके विचार पे यकीन है तो इकट्ठे हो जाओ, और उनके विचार पे यकीन नहीं है और अपना कोई विचार बनाना है तो भाई सत्तर साल से अपने ही विचारों पे चल रहे हो। नाम तो लेते हो बाबा साहब का, नाम तो लेते हो पेरियार साहब का, नाम तो लेते हो ज्योतिबा फुले का, नाम तो लेते हो संतों का, नाम तो लेते हो बुद्ध का, नाम तो लेते हो महापुरुषों का, और विचार चलाते हो अपना, और अपना विचार चलाते हो और सबके विचार अलग अलग हैं, वो तो सही विचार है ही नहीं, क्योंकि वो क्षणिक विचार है। अभी लेटरिन में बैठे, अभी बाथरूम में बैठे, विचार आया, बोल दिया, बस बोल के खुश हो गए, हमने तो ये बोला आज, हमने तो ये किया, घर में जाके आज मैं बोल के आया। अरे भाई बोलने की जरूरत नहीं है, सत्तर साल से सबने बोल बोल के देख लिया, गले दुख गए बोल बोल के, बोल बोल के एक आध एमपी एमएलए बन जाओगे, वो भी कोई बना देगा, खुद की खुद का वजूद कहीं है नहीं, किसी के कुत्ते बन गए, किसी के चमचे बन गए, कुछ बनोगे बनाओगे तो उसके पूरी जिंदगी उसके तलवे चाटते रहोगे। बोलने की जरूरत नहीं है, करने की जरूरत है। और एक ही काम करना है और कोई नहीं करना है। प्रकृति का सिद्धांत है, जंगल का सिद्धांत है, प्रकृति का नियम है, ने, ने, नेचुरल नियम है कि जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं, चाहे वो पढ़े लिखे हों या ना हो, चाहे उनके पास पैसा हो या ना हो, चाहे वो कैसे भी हैं, चाहे वो कमजोर हैं, चाहे भूखे हैं, चाहे वो लाचार हैं, चाहे फटे कपड़ों में हैं, चाहे बिना घर के हैं, वो जीत जाते हैं। और जो लोग अकेले रहते हैं, चाहे उनकी हवेली हो, चाहे उनके महल हो, चाहे उनके पास कितनी शक्ति हो, कुछ भी हो, वो एक ना एक दिन मारे जाते हैं, जैसे जंगल में अकेला घूमता हुआ जानवर मारा जाता है। ये प्राकृतिक है, इसको सीखना चाहिए, इसको समझना चाहिए, तो तेजी से जुड़ना चाहिए और जोड़ना चाहिए। बस इतना सा कंसेप्ट है कि जुड़ना है और जोड़ना है, जिंदा रहना है। जिंदा रहेंगे तो बाकी काम बाद में कर लेंगे, जब जिंदे ही नहीं रहेंगे तो बाकी काम क्या करोगे? मरा हुआ आदमी क्या कर लेता है? इसलिए जिद्द जो है वो जिंदा रहने की है, और जिंदा रहने के लिए आपको जिंदा नहीं रहने देगा कोई भी, आपको मारने का पूरा प्लान बना रखा है। सबसे पहले तो हमारे ही वो जो लोग जिन्होंने छोटे छोटे संगठन बना रहे हैं, वो हमें जिंदा नहीं रहने देंगे। ना तो वो खुद इकट्ठे होते हैं, ना हमको इकट्ठा होने देते हैं। तो वो आएंगे, वो दुनिया भर के ब्लेम लगाएंगे, समण संघ भी एक संगठन है, फलाना है, अरे कहना आके तो देख लो भाई, इसमें ना तो पैसा मांगते हैं, ना इसमें नेता पैदा करते हैं, इसमें कोई नेता नहीं है। इसमें एक चेहरा जो भी होता है वो एक आम आदमी होता है, इसमें नेता बनने का कोई सिस्टम ही नहीं है, इसमें नाम जाने का सिस्टम नहीं है, इसमें पोस्टर पे नाम नहीं जाता, इसमें कहीं प्रचार में नाम नहीं लगता, कुछ नहीं लगता। बात एक से सुनता है और दूसरा आगे पहुंचा देता है, उसको बोलते हैं स्पोक। अंग्रेजी में स्पोक बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं प्रवक्ता। महापुरुषों की बात हमने सुनी, हमने बता दिया आपको, आप आगे बताओ, वो आगे बताए, वो आगे बताए, वो आगे बताए, बस इकट्ठा होना है। तो लोग कहते हैं कि बहुत बुद्धिजीवी है, जो ज्यादा अकलमंद है, वो कहता है उद्देश्य क्या है? अरे भैया क्या उद्देश्य है? एक मरे हुए आदमी का उद्देश्य जिंदा रहने का होता है, एक भूखे आदमी का उद्देश्य खाना मिल जाए ये होता है, एक अज्ञानी आदमी का उसके बच्चे को शिक्षा मिल जाए ये उद्देश्य होता है, एक परिवार के बच्चे बचे रहे ये उद्देश्य होता है। बाकी उद्देश्य बड़े बड़े बाद में देख लेना, मंत्री संतरी बनने के अभी जान बचा लो भाई, अभी तो वो जंगल का छोटा सा उद्देश्य है कि इकट्ठे रहेंगे तो जिंदा बचेंगे, अभी तो वो वो दिन आ गए हमारे।
वही उद्देश्य हमारा, ज़िंदा रहना है, सुरक्षित रहना है, सुखी रहना है। वही उद्देश्य हमारा जो प्रकृति में एक साधारण से लोगों का होता है, वही है। हमने ना चाहिए कोई बहुत ज़्यादा अमेरिका पर राज करना है या जाके कनाडा में जाके हमला करना है, वो जिन लोगों को करना हो कर लेना भाई। हमें तो बच्चे बचाने, अपने आप को बचाना है। सब कुछ जा चुका हमारा, नौकरियाँ जा जा चुकी हैं हमारी, जो हमें पढ़ाई थी वो हमारी महँगी हो गई, इंडस्ट्री हमारे पास है नहीं, खेत हमारे पास है नहीं, खलियान हमारे पास है नहीं, विदेश में हमें कोई पूछता नहीं, देश के अंदर हमें बिना जाति के कोई मानता नहीं, सब कुछ जा चुका। इसको बचाने का एक तरीका है कि इकट्ठे हो जाए। इतना सा छोटा सा कंसेप्ट बार बार आपको लोगों को बताना है, क्योंकि 10-20 आदमी अगर इस काम को करेंगे और आप ये सोचो कि 10-20 ही कर लेंगे, ये बोलते हैं, ये करते हैं, ये करते हैं, तो ये हो नहीं सकता, क्योंकि संघ में हर आदमी को काम करना पड़ता है। कोई आदमी ये सोचे मैंने तो बता दिया, बाकी ये जाने इनका काम जाने, मेरा काम तो पूरा हो गया, लाओ भाई चादर में तान के सोता हूँ, इससे बात नहीं बनेगी। ये एक संगठनों में होता है। संगठनों में चार पाँच लोग होते हैं, वो माइक पे चिल्लाए, चीखे, उसके बाद काम खत्म हो गया, फिर अगले साल मिलेंगे। संघ में ऐसा नहीं होता। संघ में तो 24 घंटे, सातों दिन, बारह महीने, तीन सौ पैंसठ दिन लगातार दिन और रात मन से, तन से, और धन की आवश्यकता नहीं है यहाँ। बस मन से और तन से आपने काम करना है। धन आप अपने पास रखो, धन की ज़रूरत नहीं है। किसी को पैसा देना भी मत, क्योंकि इकट्ठा होने के लिए पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती, और संगठनों को तो पैसे देना ही मत। जितना संगठनों को हम पैसा देते जा रहे हैं उतना ही हमारे अधिकार जाते जा रहे हैं। उनसे कहना पैसे देंगे तब इकट्ठे होके आओगे जब, इससे पहले हम कोई पैसा देते नहीं। ये छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी बातें, इसलिए यहाँ जो मीटिंग लगती है समण संघ की, सब लोग अपना खाना लेके आते हैं, अपनी दरी चादर साथ लेके आते हैं। जो ज्यादा काम करने वाले हैं उनको बोलते हैं स्पोक, यानी महापुरुषों के प्रवक्ता, उनकी बात को बताने वाले। और जो ज्यादा काम नहीं करते वो सारे इसके मेंबर हैं। पूरी दुनिया में जितने समण लोग हैं वो सारे सारे इसके मेंबर हैं, परमानेंट मेंबर हैं, जन्म से मेंबर हैं। हमने नहीं मेंबर बनाया, हम तो खुद मेंबर हैं। हमें तो पता चला कि भाई समण संघ में हम समण लोग हैं। बुद्ध भी समण थे, बाबा साहब भी समण हैं, ज्योतिबा फुले भी समण हैं, पेरियार भी समण हैं, नामदेव भी समण हैं, रविदास भी समण हैं, कबीरदास भी समण हैं, ये तो सारे समण लोग हैं। और ये समण लोग हैं और हम उनकी संतान है, तो हम भी समण लोग हैं। ये हमारे महापुरुषों का इकट्ठा होने का तरीका था, वही हमको इकट्ठा करके गए हैं। हमें अपनी इतनी क्षमता नहीं है कि हम इसको इकट्ठे होने की प्रक्रिया को दोबारा बना सकें। इसलिए समण संघ में हर व्यक्ति आता है, चाहे वो किसी भी कितनी भी कहीं भी काम कर रहा है। तो जो लोग ज्यादा काम करना चाहते हैं, जल्दी सीखना चाहते हैं, जल्दी जुड़ना चाहते हैं, वो यहाँ चैट बॉक्स में अपना नंबर छोड़ दें या मेरे बोलने के बाद में अपना नाम बता दें कि हम इसमें काम करना चाहते हैं। समण संघ में कोई ऐसा काम नहीं है कि कहीं आपको एजिटेशन के लिए भेज रहे हैं, जाओ बिल्ला उठाओ, बैनर उठाओ, वहाँ गवर्नमेंट के अगेंस्ट में ऐसा बोलना है, कुछ नहीं करना। यहाँ सिर्फ इकट्ठा होना है, इकट्ठा होते ही सारे काम अपने आप हो जाएँगे। लोग कहते हैं क्या बकवास कर रहे हो, इकट्ठा होते अपने काम कैसे हो जाएँगे, हमको नेता की जरूरत है, हमको एमपी की जरूरत है, हमको एमएलए की जरूरत है, हमें मिनिस्टर की जरूरत है। अरे भाई, एमपी, एमएलए, मिनिस्टर आपके पूरे हैं कंप्लीट, एक भी सीट खाली नहीं है आपकी सत्तर साल से। सत्तर साल से जितनी भी विधानसभा बनी है, जितनी विधान परिषद बनी है, जितने भी मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट बने हैं, जितनी भी चीज़ें बनी है, उनमें आपका सेंट परसेंट रिजर्वेशन पूरा रहा है कंप्लीट, जितना आपकी जनसंख्या है। इससे ज़्यादा आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि आपकी जनसंख्या उतनी है, दो चार सीट ऊपर नीचे हो जाए अलग बात है। उन्होंने क्या कर लिया, क्या मिला उनसे? उनसे आप उम्मीद लगा के बैठे रहोगे, लगाते रहो ज़िंदगी भर उम्मीद। तो पॉलिटिकल जो चीज़ है उससे चीज़ें नहीं मिलने वाली, ऐसा बाबा साहब बोल के गए हैं। बाबा साहब कह के गए हैं कि आपको पॉलिटिकल अधिकार मिलने वाला है, इस पॉलिटिकल अधिकार से आर्थिक अधिकार लेना है और सामाजिक अधिकार लेना है, यानी जातियाँ खत्म करनी है, बराबर का हिस्सा करना है और सबको बराबर पैसा मिलना है। वो पॉलिटिकल लोगों से नहीं हो पाया तो आप कैसे करोगे, कैसे होगा ये? तो उसका दूसरा तरीका बाबा साहब ने बताया है, ऑर्गेनाइज, यानी इकट्ठे हो जाओ। इकट्ठे हो जाओगे तो अपने आप काम हो जाएगा। जैसे किसान इकट्ठे हो गए, किसान ना तो पॉलिटिकल पावर हैं, ना वो पॉलिटिकल पार्टी हैं, ना वो पॉलिटिकल लीडर के पास गए, ना ही पॉलिटिकल लीडर को उन्होंने मंच पर बुलाया, ना ही उन्होंने कांटेक्ट किया, ना ही उन्होंने कुछ पॉलिटिकल लीडर से निवेदन किया। उन्होंने सरकार से कहा हम इकट्ठे हैं और हम इकट्ठे हैं और तुमको दिखा देंगे जब तक तुम झुकोगे नहीं। एक साल इकट्ठे रहे, एक साल बैठे रहे, कुछ नहीं करते थे, खाते थे, पीते थे, इकट्ठे थे। पूरी दुनिया में ये आवाज चली गई कि भारतीय किसान इकट्ठे हैं, उनका काम बन गया। दो अप्रैल को हम इकट्ठे हुए, हमारा काम बन गया। अगर हम दो अप्रैल की तरह परमानेंट इकट्ठे हो जाएँ तो हमारा नुकसान ही नहीं होगा, पूरी जिंदगी में कभी नुकसान ही नहीं होगा। हमारे जो नुकसान, जो हमारे नुकसान हो चुके हैं वो भी ठीक हो जाएँगे और जो फायदे होने वो भी हो जाएँगे। इसलिए इकट्ठा रहना ही सबका इलाज है। कोई विद्वान ये कहता हो कि इकट्ठा रहना बुरा है, इकट्ठा रहना हमारा इलाज नहीं है, तो आपको जानकर ताज्जुब होगा कि सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ भी कहती हैं कि इकट्ठे हो जाओ, सारे सामाजिक संगठन भी कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, सारे जितने भी धार्मिक संगठन है, धर्म के संगठन है, वो भी कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, जितने लड़कों के दल वाले हैं वो भी कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, जितने सरकारी कर्मचारियों के संगठन है वो भी कहते हैं इकट्ठे हो जाओ। अरे भाई, जब सब इकट्ठा कर रहे हो तो अलग अलग इकट्ठा क्यों कर रहे हो? हम क्या बेवकूफ हैं? एक बार इकट्ठा हो जाते हैं, सब काम बन जाएँगे। इसलिए संघ शक्ति, ये पुराना सेंटेंस है हमारा, संघ में शक्ति होती है। हमारे बड़े बूढ़े भी कहते हैं कि बेटा इकट्ठे रहोगे तो पड़ोसी आँख नहीं उठा सकता, और अलग अलग रहोगे तो बहन बेटी पे आँख उठाएगा तुम्हारी पे। इसलिए भाई सब खतरे में है, बहन बेटी भी खतरे में है, बच्चे भी खतरे में है, और एक ही उपाय है और कोई हमारे पास की चीज है नहीं, इकट्ठे हो जाओ। इसलिए जो लोग यहाँ जुड़ना चाहते हैं, तेजी से जुड़ना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, वो अपना नाम, पता, फोन नंबर या तो चैट बॉक्स में लिखें या बाद में दे दें। कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं या कोई भी आदमी अपना प्रश्न दे देगा। यही कंसेप्ट है और यही कंसेप्ट आपको हर जगह हर बात में बताना है। पहले अपने बीवी बच्चों को बताओ, अपने पति को बचाओ, उसके बाद अपने रिश्तेदारों को, अपने भाई को, फिर अपने दोस्तों को, फिर अपने सगे संबंधियों को, फिर पड़ोसी को, उनसे कहें कि मीटिंग ज्वाइन करें और धीरे धीरे फिजिकल मीटिंग लगाएँ।
गारंटी है कि हमारे सारे अधिकार आ जाएँगे। गारंटी है, गारंटी। संघ में इतनी ताकत होती है कि संघ से, ये तो किसानों का छोटा सा संघ है जो जीत गया। हम तो 120 करोड़ हैं और सबकी बात ना भी करें, अगर खाली शेड्यूल cast की बात कर लें तो भी 30 करोड़ से ऊपर हैं। 30 करोड़ लोग तो बहुत होते हैं, 30 करोड़ लोगों की तो देश भी बहुत कम है दुनिया के अंदर। हम बहुत बड़ी शक्ति हैं, बस हमको इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है। जुड़ेंगे जीतेंगे, जिद है जुड़ने की, जिद है जीतने की। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं, जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं, जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं, और जितने जितने जुड़े हैं उतने उतने जीते हैं। सारे के सारे अगर जुड़ेंगे तो सब जीत जाएंगे, थोड़े से जुड़ेंगे तो थोड़े से जीतेंगे, मगर थोड़े से में काम होगा नहीं, इसलिए इस बार सबको जुड़ना पड़ेगा। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu साधु।